सो गाइस, आज का जो ये वीडियो है ना ही आपको डराने के लिए है, ना ही आपको crypto trading करने से मैं डिस्करेज करने के लिए इस वीडियो को बना रहा हूँ। इस वीडियो का बनाने का मकसद यही है कि आगे जाके आप पीयर टू पीयर trading अगर करते हो तो आगे जाके आप कोई प्रॉब्लम में ना पड़ो। आपको सावधान करने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है लीगल प्रॉब्लम में अभी फंसे हुए हैं पीयर टू पीयर exchange को यूज़ करके। बहुत सारे यूट्यूबर है आपको बहुत बड़े बड़े बातों में बता रहे हैं कि आप पीयर टू पीयर exchange का यूज़ कीजिए, आपको थर्टी परसेंट का टैक्स नहीं देना होगा। तो उन सब का बातों में आके अगर आप पीयर टू पीयर exchange को यूज़ करोगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम में आप पड़ सकते हो। सो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, एंड तक आप बिल्कुल बने रहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पीयर टू पीयर exchange जो एक्सचेंज है या पीयर टू पीयर trading है वो क्या है। तो पीयर टू पीयर exchange का मतलब यही है कि सपोज बायर है एंड सेलर है, उसके बीच में एक एस्क्रो अकाउंट जिसे हम कहते हैं एक्सचेंज का और रहती है। तो बेसिकली अगर बायर्स को बाय करना है एंड सेलर को सेल करना है तो उस टाइम पे उस एस्क्रो अकाउंट के ज़रिए दोनों में कनेक्शन होती है एंड बाय सेल किया जाता है। जब भी बायर्स जो है बाइंग का ऑप्शन में क्लिक करते हैं उस टाइम पे उनको सेलर्स का अकाउंट नंबर दिया जाता है एंड जैसे ही बायर जो है पेमेंट कर देते हैं सेलर के अकाउंट में, तो सेलर का अकाउंट में जब ट्रेड एग्जीक्यूट होती है उस टाइम पे सेलर के अकाउंट से ऑटोमेटिकली जो यूएसडीटी है वो डायरेक्ट होकर पहले एस्क्रो में आती है एंड एस्क्रो में आने के बाद जैसे पेमेंट कंफर्म हो जाती है उस टाइम पे एस्क्रो से ऑटोमेटिकली डायरेक्ट होके जो बायर के अकाउंट में चला जाता है। तो कुछ इस तरह से जो P2P trading है वो किया जाता है। तो कुछ P2P exchange का एग्जांपल हम देख लेते हैं, जैसे कि binance P2P, wazirx में भी P2P का ऑप्शन है, उसके साथ साथ local bitcoin, कॉइन बाजार, ऐसे करके सिफ्ताल, ऐसे करके बहुत सारे अलग अलग एक्सचेंज है जिसके थ्रू आप जो है पीयर टू पीयर तरीके से बिटकॉइन का या अदर्स क्रिप्टो करेंसी का बाय सेल कर सकते हो। सो, अब आते हैं मेन टॉपिक पे कि किस तरह से आपको आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, स्कैम हो सकता है, आप लीगल प्रॉब्लम में पड़ सकते हो P2P exchange को यूज़ करके। सो फर्स्ट जो स्कैम है वो है बेसिकली पेमेंट विंडो टाइम का। आप जब भी बाई करने जाते हो कोई भी एक्सचेंज से तो आपको दिया जाता है थर्टी मिनट का टाइम। अगर आप थर्टी मिनट का जो टाइम है इसके अंदर ही ट्रेड को नहीं एग्जीक्यूट करते हो, यानी सपोज आप बाई करने जा रहे हो एंड बाई करने का टाइम पे आपको सेलर का अकाउंट नंबर दिया गया है, उस टाइम पे अगर थर्टी मिनट के अंदर आपको जो है पेमेंट करना होगा, अगर थर्टी मिनट कवर हो जाए एंड उसके बाद टाइम आउट होने के बाद आप पेमेंट करते हो तो आप अपने अमाउंट को लॉस कर सकते हो। उस टाइम पे अगर सेलर आपको पैसा रिफंड नहीं करती है तो उस टाइम पे आप अपने अमाउंट को परमानेंटली लॉस कर सकते हो। एक्सचेंज से भी आपको कुछ भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। एंड अगर आप बैंक में जाके कंप्लेन करोगे तो आपको पता ही है लीगल प्रोसीड्योर में कितना ज़्यादा टाइम लग जाता है। सेकंड जो स्कैम है मैं आपको बता देता हूँ वो है bank account freeze होने का डर, कि आप जिससे भी ट्रेड कर रहे हो आपको पता नहीं है कि वो बंदा कौन है, कहाँ से है, इनफैक्ट उनका मोबाइल नंबर भी आपको पता नहीं चलता है। सो वो कौन सा अमाउंट या कौन सा पैसा दे के आपके साथ आपसे क्रिप्टो करेंसी को बाई कर रहा है वो आपको पता नहीं है। बहुत बार ऐसा रहता है कि बहुत सारे इनलीगल काम करने के लिए, सपोज कि ड्रग स्मगलिंग करने के लिए, या वो बंदा किसी से भी दूसरे किसी से फ्रॉड करके उस फ्रॉड का पैसा से आपसे क्रिप्टो करेंसी को बाय कर लेता है। एंड ऐसा अगर हुआ तो आप सोचोगे कि आपका जो bank account है उसे freeze किया जाएगा एंड साइबर सेल या पुलिस को आपको बताना होगा कि ये जो अमाउंट है आप कहाँ से जो है आपके अकाउंट में आया है। एंड हो सकता है आपको लीगल जितने भी तरीका है उसके थ्रू जाके अपना अकाउंट को अनफ्रीज कराना पड़े। लेकिन उस टाइम पे अगर आप टैक्स चोरी करने के लिए पीयर टू पीयर मेथड से crypto trading कर रहे थे उस टाइम पे आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हो। हाँ, हो सकता है कि कोर्ट में जाने के बाद आपका अकाउंट अनफ्रीज डिफ्रीज हो जाए, लेकिन फिर भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम में आप पड़ सकते हो। अब आप मुझे कहेंगे कि एक्सचेंज में तो केवाईसी किया हुआ रहता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, आपको जैसे कि पता है कि एक्सचेंज के पास ऐसा कोई तरीका नहीं होता है जिससे वो आइडेंटिफाई कर पाए कि जो आधार कार्ड या जो पैन कार्ड को यूज़ करके बंदा केवाईसी कर रहा है वो जो है सही है या नहीं है। हो सकता है डुप्लीकेट आधार कार्ड या पैन कार्ड को यूज़ करके वो बंदा जो केवाईसी है उसे कंप्लीट करे। So peer to peer trading बिल्कुल भी सेफ नहीं है। बहुत सारे लोगों का bank account freeze है पीयर टू पीयर trading करने के लिए एंड अभी तक वो डीप फ्रीज नहीं कर पाए। सो मेक श्योर अब जब भी आप इसके बाद पीयर टू पीयर trading करने जाए, याद रखिए कि आपका bank account भी freeze हो सकती है। मैंने एक दो ऐसा भी केसेस देखे हैं जिसमें आठ नौ महीना पहले ट्रेडिंग की है एंड अभी जाके उनका अकाउंट freeze हो रहा है। रीज़न बताया जा रहा है कि जिस बंदे से उन्होंने जिस बंदे को वो यूएसडीटी को या बिटकॉइन को सेल किए वो एक फ्रॉड है, वो किसी से फ्रॉड करके पैसा लेके आया एंड उस पैसे से क्रिप्टो करेंसी को बाय किए। थर्ड जो स्कैम है मैं आपको बता देता हूँ कि जो बायर आपसे बाय कर रही है वही खुद से जाके एफआईआर कर देते हैं उसको नियरेस्ट जो भी साइबर सेल है उसमें। सपोज कि आप किसी को यूएसडीटी या बिटकॉइन को सेल कर रहे हो एंड उससे आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ ले रहे हो एंड उसके बाद वो बंदा जाके आपके नाम पे कंप्लेन कर देते हैं कि आपने उसके साथ फिफ्टी थाउजेंड का फ्रॉड किया है।
एंड सपोज कि आप रहते हो दिल्ली में एंड दिल्ली से आप ट्रेड कर रहे हो एंड साउथ का सपोज तमिलनाडु का, चेन्नई का कोई भी साइबर सेल में वो कंप्लेन कर देते हैं एंड आपको उस लिए जाना पड़ता है वहाँ का साइबर सेल में एंड हो सकता है कि कोर्ट से भी आपके पास नोटिस आ जाए एंड लीगल इंजरी में आप फंस जाओ। तो यही सब रीज़न के कारण मैं आपको कहूँगा कि P2P trading से आप दूर रहिए। अगर आपको 30% टैक्स देना पड़ रहा है तो फिर डायरेक्टली आप इंडियन एक्सचेंज का यूज़ करके अपना क्रिप्टो को सेल करें। आप P2P exchange के ज़रिए अननोन किसी पर्सन के साथ ट्रेड करके अपना जो आ, कह सकते हो कि लीगल इंजरी में आप ना फंसे। बहुत सारे लोगों के साथ ये सेम स्कैम्स हुए हैं एंड बहुत सारे लोगों का bank account अभी तक freeze है या बहुत सारे लोगों के साथ स्कैम्स भी हो चुके हैं। सो आई होप कि आपको पता लग गया होगा कि किस लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि पीयर टू पीयर trading आपको नहीं करना है, चाहे वो जो भी प्लेटफॉर्म रहे, चाहे वो बाइनेंस रहे, wazirx रहे, चाहे local bitcoin रहे, चाहे जियोटस रहे या फिर सिफ्ताल एक्सचेंज रहे, पीयर टू पीयर एक्सचेंज आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। सो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है एंड इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा बिल्कुल शेयर कीजिए उन सारे लोगों के साथ जो कि सोच रहे हैं कि 30% टैक्स को बचाने के लिए वो पीयर टू पीयर एक्सचेंज के ज़रिए अपना जो अमाउंट है, अपना जो क्रिप्टो करेंसी है उसे बाय सेल करेंगे। एंड आप याद रखिए, अगर आपको बाय सेल करना ही है, अगर आप, आप अपना कोई रिलेटिव फ्रेंड्स या कोई नोन पर्सन से बाय सेल कर रहे हैं तो सही है, लेकिन पीयर टू पीयर एक्सचेंज का यूज़ बिल्कुल मत कीजिए। सो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड इसी तरह क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हो। एंड अभी हमारे चैनल में एक कंप्लीट कोर्स चल रही है, कंप्लीट फ्री कोर्स, जिसमें मैं आपको क्रिप्टो करेंसी के बारे में ए टू जेड सब कुछ बता रहा हूँ। ऑलरेडी 5 एपिसोड उसमें अपलोड हो चुका है, तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप सिंपली जाके देख सकते हो। सो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।